मैं उस ईश्वर का बात करता है जिसके ऊपर कुछ नहीं है। मैं उस ईश्वर का बात करता है जिसके ऊपर कुछ नहीं है, वही ईश्वर है। वो ईश्वर एक है, वो ईश्वर एक है। उसकी शुरुआत भी नहीं है, अंत भी नहीं है, वो अनंत है, वो ईश्वर अनंत है। जो ईश्वर अनंत है, उसके बारे में हिंदू क्या कहता है कि ईश्वर आकार में भी है, निराकार भी है। ऐसा कैसे हो सकता है? ईश्वर का कोई आकार नहीं है, वो निराकार है। जो आकार में है वो ईश्वर का अंश अवतार है। जो आकार में है वो ईश्वर का अंश अवतार है। ईश्वर का कोई आकार नहीं है। श्री कृष्ण के भगवत गीता में भी है कि ईश्वर अव्यक्त है, ईश्वर अव्यक्त है। जो ईश्वर में से रोशनी निकलता है, अंश निकलता है, वो आकार लेता है। ईश्वर कैसे आकार लेगा? ईश्वर आकार लेगा तो एक हो जाएगा, तुम्हारे सामने आ जाएगा, वो अनंत नहीं होगा। ईश्वर आकार में आएगा तो एक ही जगह पे आ जाएगा। तो ईश्वर जो है वो अनंत है, वो आकार में कैसे आएगा?